वेलकम टू आल आज आपन नवीन कंसेप्ट बगना रहोत रिलेटेड टू एडवांस्ड वेब डिजाइनिंग इज पोजिशनिंग इन CSS हेचा आगोधर आपन लास्ट लेक्चर ला वेरियस टाइप चा CSS प्रॉपर्टीज पहले होते हैं ऐक ही एक प्रॉपर्टीज आपन नंवीन कंसेप्ट करतों नुक्त लास्ट देटेडू होते हैं लास्ट लेक्चर लापन CSS चा वेरियस टाइप चा प्रोपर्टीज बगितले होताया लाइक कलर, फॉन्ट साइज, फॉन्ट फैमिली, फॉन्ट वीर्थ, बैक्राउंड इमेज, बैक्राउंड कलर ठीके, आई होप ते तुम्ही सगैने नोट दूक में दे लेला सेल, ताच अशी रिलेटेड, सगा तो चार्ट ड्रॉ के लेला सेल, ठीके आज आपन जी कंसिप्ट बगना रहोती पनेक CSS ची प्रोपर्टीज आहे, अनि ता प्रोपर्टीज चा यूज करना पन टेक्स ला पोजिशन देऊ शोकतो अन वेब पेज, सो बेसिकली CSS helps to position the HTML elements, मैंजे HTML चे जे पन टाइग जेत भीरियेस, ता टाइग में दे जे पन टेक्स्ट माटर आपन लीतो, ताला पोजिशन करने साटे आपन बेसिकली positioning चा यूज करतो, ठीके, the position property is used to set position for an element मैंजे element चे position set करने साटे आपन position ही property यूज करतो the element can be positioned by using top, bottom, left and right properties मैंजे हा चार टाइप चा प्रोपर्टीज येत की जान चा यूज करूना आपन particular element वेब पेज वरती fix करू शकतो, कुटले कुटले प्रोपर पोजिशन साहे, top, bottom, left and right है properties ये चान चा यूज करना आपन ते पर्टिकुलर text वेब पेज वरती place करू शकतो, ठीके so basically positioning means का है, html element मैंदे जे पन आपन text लीतो, कि मैं जे पन content लीतो तेला एका fix position वरती जर place कराया शेल, तरते चे शिर related आपन काई वापर तो, positioning property वापर तो ठीके, आता how to write a positioning property ली, तत कसा ताच मी example आणी syntax दिले ले बगा so basically syntax मेंदे तन्नी काई वापर ले तरहा एक selector आहे, कि जाचा use तुम्ही position त्या particular element ला assign करने शाटी करना रहाद आणी next तनी दिले ले position, position मेंदे value दिले ले, तर CSS मेंदे different types चा positions आहे, त्या पन पुडबगना रहोत आता top दिले, left दिले, bottom दिले, आनी right दिले, मंझे त्या particular element ला, कि त्या particular tag ला, अपले ला किती-किती places सोडून डिस्पले कराया चे सो ते तुम्हाला इथ दिले रे, syntax मेंदे, आता त्या सिस रिलेटेड इकड़ चा वा जो लेक example दिले बगा, अपले लोका शाला positioning कराया चे तर सिलेक्टर काया चे is to any type of tag, कुटला ही tag अशेल, तर तहला आपन पोजीशनिंग डिवुशक तो, तैला चे काया मनताच सिलेक्टर मनताच, त जले चे काया चे चे कि जाला, आपन्य आपन पोजीशनिंग, असैन कराया चे so position में दे मिकाय दिलाip fixed position दिली मंज़ा tag ची position हल ली नाई पाई जै as it is fixed रहली पाई जै तराती fix position करता नो कशी fix जहली पाई जै top person 50 pixels below असल आनी right person 50 pixels display जहली पाई जै मन्झे जावेश तुम्चा ते टेक्स्ट डिस्प्ले होईल टॉप राइट साइड ला 50 पिक्सेल सोड उन तुम्चा ते टेक्स्ट डिस्प्ले होईल आनि तचा कलर काया से ब्लिव असेल जितमी पी टाइग वा प्रेल तचा जोपन वर्ड लील बॉड़ी पार्ट में तेला हे पर्टिकुलर पोजीशनिंग एपलाई जालेला सेल कि मां हे पर्टिकुलर सीएशेस एपलाई जालेला सेल ठीके पर एक दा सांगते बगाल लक्षा जाएँ सिलेक्टर मंझे सकाए कुटला ही एक टाग की जाचा यूज आपन पोजिशनिंग सटी करना रहोत सो पी हाकाए टाग एकी जला मी एज सिलेक्टर मनोनी यूज केला पोजिशन ही काए प्रोपर्टी यानि तला असलेली वहल्यू अपलेला असैन कराइची पोजिशन ला काएं वहल्यू असैन के लिए खी टॉपटी पिक्सेल असैन के ले लेव्ट ची वहल्यू मना देची यह सो मी लेफ्टला 50 पिक्सेल डिली आता इत भगा सिंटेक्स में दे टॉप लेफ्ट बॉटम राइट तुम्ही कुटले ही टाइप ची तेला वहल्यू देऊ शकता बट एक्जांपल में देमी दोनच वहल्यू देले ले टॉप आनी राइट कि मैं जाने करमा आजा टेक्स टॉप पासुन 50 पिक्सेल खाली आसला पाईजे आन पोजिशन चा जो इथा एक्जांपल में आपन पाहिला होता कि पोजिशन ची वहल्यू सो पोजिशन चा वहल्यू चे चार टाइप सेथ तेच अतला एक टाइप आपन इथा पाहिला होता कि जाच नावा है फिक्स्ड ठीके ठीके इथा ज़ा आपन पी टाइग मेरे फिक्स दा हा पोजिशन चा टाइप पाहिला होता सेम तसच अपलेला विरियस टाइपस बगाई चे पोजिशन चे बगवें, Types of Positioning स्तराता आपन CSS मन्दे Position ला value देने चार टाइप सेथ कि जा चार टाइप से यूज करना आपन Position असाइन करू शकतो So basically there are four types of positioning in CSS First one static, second one fixed, third one relative and fourth one absolute So है Position साहेथ कि है चारी पे की कुटली ही एक Position आपन देऊँद ता पर्टिकुलर टेक्स ला Position असाइन करू शकतो So आपन one by one बगुया पहला type of positioning आहे, static positioning So ता चमदे दिले बगा This is by default positioning for HTML elements It is not affected by top, bottom, left, right properties So जीद पन तुमची default position असेल, तीक है असेल, static असेल कि ता पोजिशन मधे तुम्हाला टेक्स्ट वर्ती कुटले ही changes implement हाईला नो कोईत मैं जासा तुमी दाखवाल जासा प्रोग्राम ली हाल ता से टेक्स्ट डिस्पले हाईला असेल ता पन कुटली positioning देतो static positioning देतो कि जाला काई महनताथ default position असेल महनताथ So इथा तुम्हाला top, bottom, left आने right ला कुटला ही affect नो होता output डिस्पले कराईचा सेल ता पन काई सेट करतो default property सेट करतो कि जाला काई महनताथ static positioning महनताथ जर तुमी काहीच नहीं दिला किवा position colon static दिला तर तो कायास तो default position पकड़तो आने ता position ला तुम्हा text डिस्पले होता ठीके So next property आहे position ची fixed जासके आता अपने example में पाहिला होता fixed property में दे तन्नी दिले this property helps to put the text fixed on the browser the fixed element will not move even when the page is scrolled मंजे तुम्हा web page जरी वर खाली scroll के ले तरी fixed text JSL ते as it is तिथाच दिस्त जा position ला पन तेला fixed के ले ठीके So दोन टाइप चा positioning आत्ता परेंता आपन पहले एक मैंजे static आने दुसरी मैंजे fixed static ही by default आसते fixed position में तुम्हा text scroll web page scroll के ले तरी पन महों होत नाई ठीके third property of positioning आप लेला बगाएची के जाच नावा हे relative positioning the relative positioning property is used to set the element relative to its normal position मंजे जस तुम्हा web page आपन minimize करू maximize करू तस ते relative content ला set होते तुम्हा जी पन positioning असे according to size of your web page ते particular positioning implement होत रहात ठीके next positioning चा type आप हे कि जाला महनता absolute this property sets an element in a specific location this property positions the element at the specified coordinates relative to your screen top left corner जर तुम्हा absolute positioning दिली आनि तचा लाइक top, bottom, left आनि right है वहल्यू दिला तर तचा शे related तुम्हा टेक्स्ट हे कुठून set हाईला सुर्वात करता top, left मंजा web page चा top पासुन left तुम्हा टेक्स्ट हे हाईला सुर्वात होता position हाईला सुर्वात होता हे चाशे related तुम्हाला एक्जाम मादे लक्षात का एठेवाई चे तुम्हा टाइप्स ओपोजिशनिंग वीच इच स्टाटिक फिक्स्ट रिलेटिव एड एपसुलेट स्टाटिक का ए बाइडिफोल्ट पोजिशनिंगा हे फिक्स्ट माझे तुम्हा web page स्क्रोल जरी जाले तरीपन तुम्हा ते फोर्थ पोजिशनिंग आ हे एपसुलेट तुम्हा टॉप लेफ्ट कॉर्नर पासुन एपसुलेट पोजिशन ला सेट होत ठीके ते चाशी रिलेटिड़ात आपने एक एक्जांपल भोगया बगा इथा मी स्टाइल मदे फर्स्ट नावाचा ग्लास गेत लाए का तेला ग्लास माटले कारण तिथ हमी डॉट सिम्बॉल वापर लाए सो इथा फर्स्ट नावाचा ग्लास गेत लाए कि जाच अमादे पोजिशनिंग रिलेटिव दिलेली टोप ला माईनस 10 प्रवाइट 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 प् attribute वापर ले कारण वर्ती मी class use के लाई so h1 मदे class is equals to first गेत लाई आनि खाली h2 मदे मी just normal css लील होता internal css so as it is मी h2 हाट टैग वापर ले this is heading 2 ठीके जर मी इत h2 चाग अधर hash symbol वापर ला सतर माला तो id मोनन वापर ता आला सता बट मी normal internal css लील h2 साथी ताचा मों इतो मी as it is इत डायरेक्ट h2 टैग वापर ले ठीके so आता है चा output बगा आता बगा काई सांगितल होता पहले आमादे top person minus 10 आनि left person minus 10 सो तैने बरोबर position ला heading 1 डिस्प्ले के ले आनि second है चामादे top person 100 आनि right person 150 sorry right left person असिल sorry left person 100 pixel आ है आनि top person 150 pixel आ है आनि right person 150 pixel आ है आशा पद्धती न आपन text डिस्प्ले करू शोकतो with the help of positioning property तर position का शसाटी वापरता to position the text on web page ताचे चार टाइप साहे पोजिशन चा value चे static, fixed, relative and absolute ठीके next concept अपलेला बगाई चे float property जासा positioning property CSS मदे वापरता तस float property पन वापरता float is a CSS property written in a CSS file और directly in the style of an element the float property define the flow of a content मन जा तुम्चे content डिस्प्ले होने चा flow का सासेल तो define करने साट यापन float property वापरता याथ अटा बगा हमेसे ही तह तहीं त्यें टाईप च्प्लोट प्रॉपर्यस थे खकते वापर्दिया तो float left दुषरा था flirt right और आनि तिसरा sacred float Choose float Nou float left में बंजे कि Left पासं किति साइज तो display's हाला पाए ये कि मह किति डिस्टंस ने तो display's हाला पाए ये यह पन फ्मोट ची वेबसाइट रिप्रापर्टी असल तचा फ्मेक लेघी दिसुली होते पुप्रपर्टिया जैस पॉजों पॉजिशन आहे कलर आहे बार डर आशे पुप्री आहे तचा फ्मेक नहीं था अंट ऐसा फ्मेक लोफ कंटे yönट करते कि States सो आता टाइप ओफ फलोट प्रोपर्टी आयो है तमें जो फ्लोट प्रोपर्टी चे तिन टाइप एट फलोट लेफ्ट राइट और फ्लोट नाद आता ज़सकी तान्ने मिमगाशे सांगीतल लो तै चाननों सर फ्लोट लेफ्ट मरेख यायम हिटले ज़र मैं आ समांटला float-right colon 100 तर तो right side चा 100 pixels उड़ून तुम्हाला content डिस्प्ले करें ठीके, so float right मने this keeps the element float on a right side of container मनझे तुम्चा container वरती light container मनझे तुम्चा यह वेब पेज तर तर त्या पेज वरती right बाजुने किती जागा सोडाईचा आनि मनग तुम्चा text display कराईचा है चे चे रिलेटेड प्रॉपर्टिया है float right ठीके, आनि third property जे आहे तीचा नावा है float none, this is a default property ठीके, that is shown, shows the element as it is, मैं ज़र तुम्ही नाही दिली कि मा float none मतला तर रिपन ते as it is तुम्हा text display करता, मते by default web page वरती left side पासुन text display होईला शुर्वात होते ठीके, इसो है तीन टाइप चा float property, float left, float right and float none ठीके, आता ता चे चे रिलेटेड आपन example बहुए है आता इता तानी काई दिले, float dash left आनी float left की जचा थ्रो मा आज़र text काई ज़ाला पाईजे left ला float ज़ाला पाईजे, ठीके, font size किती दिले, 20 pixel दिले, background color काई दिले, gold दिले मैं ज़ा तुमचा ज़ा text लेफ्ट साइड ला float ज़ाला पाईजे, आनी ताचा background color gold असला पाईजे आनी font size किती दिले, 20 pixel second text दिले, float dash right, कि जचा में दे float right असला पाईजे, font size 20 pixel असला पाईजे आनी background color pink असला पाईजे अगेन इथा मी दोन class वा पर लेट, बगा dot float ना वाचे, dot float right, dot float left हे दोन class इथा का तर मी शुरुआते ला dot symbol यूजे के लेले, ठीके तेचा में दे बगा, आता इथा मी class वा पर ले कारण आपन style में दे dot symbol वा पर ले, जिता dot symbol style में दे वा पर तत्तो काया असतो class attributes तो, ठीके, so h2 class float left मतले, बाल भरती हाँ वरते चा, हे के लेले, assign के लेले, तेचा में दे खाली, एक simple paragraph assign के ले, this text rearranges itself to flow around the element that is floated left, जे जे पन तुम्चा text असेल ते, left ला float होई, आनि second h2 में दे मी again float right नावा चा class assign के ले, जो मी previous program में head section में define के लेले, ठीके, आनि खाली हाँ गेन एक p tag लीले, बागा इथ मी दोन class define के ले, एक मंझे float-right आनि दुसरा मंझे float-left, ठीके, हे दोन class एक महनुन मी तेंचा, class as a attribute use के ला, आनि ते इथ implement के ले, class is equals to float left, class is equals to float right, आता output बाल भारती, हे दोन word मी float में assign के ले होते, सो, शुरुवाती चा जो वर्ड एतो का ये, float left आ हे, सो तो left पासुन display जाले, आनि second चा जो बाल भारती हे, तो float right होता, सो तो right पासुन display जाले, ठीके, सो आता third property प्लेला भागाई चिये, display property, before that अपना तपरेंत दोन टाइप चा प्रोपर्टी पहला, एक मेंचा position, आनि दुसरी मेंचे float, position चा चार भालुएत, fixed, sorry, static, fixed, relative and absolute, float चा पन चार तीन भालुएत, left, right and none, ठीके, so display property भागाईत, the display property in CSS defines how the components like hyperlink, heading are going to be placed on the web page, as the name suggest this property is used to define the display of different parts of a web page web page वर्ती वेगे वेगे elements कि मा वेगे वेगे components like hyperlink, heading, paragraph images कसे format में display कर आईच ते define करने चाटे आपन का use करतो display property कि जाचा use करना आपन web page ला various type चे display component assign कुरू शोकतो ठीके, so display property चापन again values it, चार टाइप चे value येद ते चागोदर आपन syntax भगविया कि display property ली ततकस, syntax में दिले वा गताने display colon value semicolon, display असे ते चापन फुड़ो colon आणी value में ये जा खाली चार टाइप चे value दिले ते चापे कि कुटली ही एक value आप लेला use कराई चे, तर value कुटले कुटले दिले तनी inline block, block inline and none, ठीके so आपन एक एक बगविया so there are four types of value used for display property, display property चार value ये, first one is inline, ठीके it is used to display an element as an inline element मंझे, जर में display inline मंटला, आणी ते चागो दर वर्ती h2 tag वा परला सेल तर त्याज tag ला line apply होईल, with the help of display property, ठीके, मैं जे ते display में जे जे तुम्ही, css apply कर आलते, as it is apply होईल, so आपले लो फक्त काई देचे display colon inline second आहे block it is used to display an element as an block element, it starts on a new line and takes up the whole width of browser window में, जे जे उड़े अपन वीड़त में टेक्स लहील त्याज पूर्ण वीड़त ला तुम्हाला block assign होईल, कि मां box assign होईल, with the help of block property, आता हे तुम्हाला in detail के हमां समझेल जे हमां पन हेचे रिलेटेर प्रोग्राम करो तर में आलगोदर पन सांगीत ला होता है आज परत एक दा सांगते कि जांचा जांचा घरी कंप्यूटर आहेत त्या मुली हे सगे प्रोग्राम करून बक्तिल त्याने तुम्हाला हे सगे प्रोपर्टी अन्खिन व्यवस्तित समस्तिल ठीके, third property अपलेला अब कहें ची ब्लॉक इनलाइन इस वाल्यू इस वहरी सिमिलर तु इनलाइन इलेमेंट बट द द द द दिफरेंस इस दाट यू आर अबल तु सेट द वीर्थ अन हाइट मन्जे त्या पर्टिकुलर ब्लॉक ची अपलेला वीर्थ अन्य हाइट सेट करता है अनि फोरता है इलेमेंट इस अ कम्प्लीटली रिमूड मिन्स नन तुम्हें डिस्प्ले ले नन जर आसाइन के लए तर जैपन आगोदर आपलाई के ले ब्लॉक सस्तिलते सगे रिमूव होता है ठीक है सो आता है अपन एक्जांपल बगुए है डिस्प्ले प्रॉपर्टी चाहिए तुम्हाला मिन दोन एक्जांपल दिले ले एक मंजे ब्लॉक आनि दुसरा मंजे ब्लॉक इनलाइन रिलेटेड आता इथा बगा स्टाइल में आपन ए टाग घेतला है आनि ए टाग में दिस्प्ले लागा आसायन के ले ब्लॉक आनि बैगराउंड कलर काई दिले टाग ब्लॉक चाह इन ओरेंज ठीकें सो मिच्टाइल हेड बोड़ी स्टाइल क्लोज के लिए हेड क्लोज के लानि बोड़ी ओपन के लिए आता बगाई इता तुम्हाला तन्नी दिले विजित नेक्स्ट पेज आता काई ब्लोक प्रोपर्टी चेहे एक्जाम्पले ब्लोक निकाई होतो त्या पर्टिकुलर वर्ड रिलेटेड जा उढ़ापन वेब पेज़ चा एरिया सिल्टा लगाई असायन होतो ब्लोक आसायन होतो आनि वेड चा खाली अंडरलाइन डीस्प्ले होतो है ठीक है, तो कलर कुठला दीला होता ओरेंज दीला होता आनि ता कलर थ्रो में ऑरेंज़ हाव़ डिस्प्ले करना है, ठीक है ब्लोक इनलाइन महाटले मन जगाय पर्टिकुलर ते उड़ाच ब्लोक साथी मी P टाइग मेदे विजिट नेक्स्ट पेज हाव वर्ड लीलाए ते आच पर्टिकुलर वर्ड साथी ते CSS एपलाई होई तो होल वेब पेचा एरेय ओकुपाई करतने ब्लोक इनलाइन महादे आपन जगा उड़े पन वर्ड टाइप करू ते पर्टिकुलर टाग महादे ते उड़ाच वर्ड ला तो पर्टिकुलर ब्लोक असाइन होतो विज ब्लोक इनलाइन प्रोपर्टी आउट्पूट वर्ण तुम्हाला लग्षाताला सेल की डिफरेंस बिट्वीन ब्लोक अन ब्लोक इनलाइन प्रोपर्टी ठीके हे ब्लोक प्रोपर्टी चा आउट्पूट आहे अनि हे जा आहे ते ब्लोक इनलाइन प्रोपर्टी चा आउट्पूट आहे ठीके पोजिशन में दे चार टाइप चा वहल्यूए तथ, Static, Fixed, Absolute and Relative. तेचाना थर फ्लोट में दे तीन टाइप चा वहल्यूए तथ, फ्लोट डाइच लेफ्ट, फ्लोट डाइच राइट आणि फ्लोट डाइच नल। डिस्प्ले प्रॉपर्टी पहली कि तचा अगेन चार वहलुए तचा में पहली आए इनलाइन, दुसरी इनलाइन ब्लोक, थर्ड वन आए ब्लोक इनलाइन, सेकेंड वन आए ब्लोक आनि लास्ट वन आए नन कि जा प्रॉपर्टेंचा यूज करू नापन, CSS मदे है सगे फॉर्मेटिंग एपलाई करू शक्तो, ठीकें, आई होब तुम्हाला है तीन ही प्रॉपर्टी समझले आस्तिल, जर को नलकाई डाउट असेल, तर ग्रूप वर्ती क्वेश्चन विचारा, आनि मर्तेचे तुम् एंसर में जे, ठीके, थैंक यू